जादूगर्णी ने उन दोनों भाईयों को वश्मे कर लिया और कहा अगर तुम अपने तीसरे भाई को वापिस गदे से इंसान के रूप में चाहते हो तो इसे पुलिस टेशन छोड़ाओ और वहां से भाग जाओ उन दोनों भाईयों ने फिर वैसा ही किया वो गदे को पुलिस टेशन छोड़ कर महां से भाग गए और उनकी मा ने अपने तीसरे बच्चे को पहचान लिया और पुलिस वाले से कहा ये पक्का उस जादूगर्णी का सारा किया धरा है जो इस शहर में नहीं आई है उसने जा जादूगर्णी के यहां पहुंचे उन्होंने देखा कि जादूगर्णी वहाँ से गायब थी और अचानक से पुलिस वाला किसी के वश में हो गया और यहां पता चला कि वो जादूगर्णी कोई और नहीं उन तीनों बच्चों की मा थी जो अकसर अपने दूसरे घर में बैट कर काले जादू का प्रयोग करती थी। उसे ये सब अपने तीनों बच्चों के साथ करना पड़ा ताकि उसकी असलियत कहीं बाहर ना आ जाए। और पुलीस वाले को उसने कहा कि उन दोनों भाईयों को पकड़ कर मेरे पास ले आए। क्योंकि वो अपना जादू सिर्फ अपने ही घर में कर सकती थी बाहर नहीं।